हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथ ही उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे और साथ ही आपकी स्टडी भी अच्छे से चल रही होगी। साथियों, बिहार में आप लोग अगर बीपीएससी की तैयारी करते हैं तो आप सभी का इंतज़ार है कि सत्रहवीं बीपीएससी का नोटिफिकेशन कब तक जारी होगा। एग्ज़ाम डेट को लेकर के भी कन्फ्यूज़न है, हालांकि और थोड़ा सा कन्फ्यूज़न में आपको राहत मिली है क्योंकि दो से तीन दिन पहले ही एग्ज़ाम कैलेंडर अपडेट किया गया है बीपीएससी के द्वारा, तो उसमें जो डेट है उसमें कोई चेंजेस नहीं किया गया है। लेकिन अभी क्या पॉसिबिलिटी है, क्या एग्ज़ाम डेट में करेक्शन हो सकता है यानी चेंज हो सकता है, और होगा भी तो कितना दिन होगा, क्योंकि अभी देखेंगे तो केवल बीपीएससी को मात्र सात विभागों से रिक्तियाँ मिली है। और वही अगर बात करें जिस पोस्ट के लिए सभी लोग इंतज़ार में हैं कि एसडीएम की और डीएसपी की कितनी पोस्ट होगी, तो आपको बता दें कि अभी तक एसडीएम और डीएसपी की एक भी सीट नहीं मिली है। सारा अपडेट हम लोग यहाँ पे समझने वाले हैं आज की जो भी अपडेट है, तो चलिए उसको समझते हैं कौन-कौन से पोस्ट आए हैं, कितने डिपार्टमेंट से वैकेंसी आई है और अभी तक अप्रॉक्स कितने वैकेंसी मिल चुके हैं बीपीएससी को। अब जैसे कि यहाँ पे देखेंगे साथियों, तो आज के हिंदुस्तान पेपर में न्यूज़ आया है और ये ऐसा न्यूज़ नहीं है क्योंकि यहाँ पे इन्होंने बाइट लिया है। जो बीपीएससी का अध्यक्ष हैं, चेयरमैन सर हैं रवि मनुभाई परमार, ठीक है। हेडलाइन है बीपीएससी अभ्यर्थियों का डेटाबेस तैयार करेगा। अब देखिए ये डेटाबेस क्या है, हम लोग आगे इसमें बात करेंगे। उससे पहले बात कर लें कि कौन-कौन से डिपार्टमेंट से वैकेंसी आ चुकी है और क्या पॉसिबिलिटीज़ बन रही है कि एग्जाम डेट आपका एक्सटेंड होगा और नोटिफिकेशन में देरी होगी। तो देखिए यहाँ पे देखेंगे अब तक सत्रहवीं के लिए छः विभागों से मिल रिक्तियाँ और पहले मिल चुकी है एक डिपार्टमेंट से, तो लगभग सात डिपार्टमेंट से वैकेंसी मिल चुकी है बीपीएससी को। BPSC 70वीं संयुक्त सिविल सेवा के लिए अब तक सिर्फ छः विभागों से सौ रिक्तियाँ प्राप्त हो चुकी है। मात्र कितना वैकेंसी है तो सौ। आयोग की ओर से विभागों से रिक्तियां मांगी गई है। अब तक बीएमपी कमांडेंट के लिए बारह, यानी बीएमपी कमांडेंट के लिए कितने वैकेंसी मिले हैं तो बारह। परिवहन विभाग से पाँच मिले हैं, परिवहन डिपार्टमेंट से डिस्ट्रिक्ट डीटीओ से मिले हैं पाँच। ब्लॉक ऑफिसर के लिए अट्ठाईस मिले हैं यहाँ पे, ब्लॉक ऑफिसर एससी एसटी में पाँच, एक विभाग से एक सहित एक अन्य विभाग से रिक्तियाँ प्राप्त हुई है। तो एक अन्य विभक्तियाँ यहाँ पर टोटल सात विभागों से रिक्ति अभी तक मिल चुकी है। लेकिन कुल मिलाकर के अगर देखें सीटों का आंकड़ा तो वो सौ को भी पार नहीं कर पा रहा है, यानी कि सौ के ही आसपास वैकेंसी हो रही है। और इस कंडीशन में चूँकि बीपीएससी अभी बहुत सारे डिपार्टमेंट से देखेंगे तो भर भर के सीटें खाली हैं। खासकर की बात करें तो जो अच्छे लेवल के पोस्ट है, लेवल नाइन के जो पोस्ट हैं, जैसे में आपका एसडीएम आ जाता है, डीएसपी आ जाता है। इसके अलावा जो अच्छे पोस्ट माने जाते हैं लेवल सेवन के, उसमें आपका हो गया आरडीओ का हो गया, इसके अलावा आरओ का हो गया, तो ये सभी रिक्तियाँ अभी नहीं मिल पाई है और ये इसी रिक्तियों के इंतज़ार में बीपीएससी है। और कहीं ना कहीं बीपीएससी में थोड़ा सा चांस लग रहा है कि आपका चूँकि नोटिफिकेशन ऑलरेडी तो लेट हो ही गया है, लेकिन अब और इसमें लेट होने का कारण स्पष्ट दिख रहा है, क्योंकि अभी बहुत सारे डिपार्टमेंट जो है वैकेंसी रिलीज नहीं कर पाए हैं और इसी बीच आपका जो आरक्षण वाला मुद्दा है वो भी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। तो आयोग के पास और जो डिपार्टमेंट्स हैं उनके पास एक सबसे बड़ी समस्या ये है कि आखिर वो रोस्टर किस आधार पर जारी करे, पुराना रोस्टर करे या नए रोस्टर से करे। क्योंकि जो पहले से रिक्ति मांगी गई थी वो भी क्लियर नहीं है कि पुराने पे आए हैं या नए पे, क्योंकि आरक्षण अगर रद्द होता है तो पुराने पे आएगा और लागू रहता है तो नए पे आएगा। तो इस कंडीशन में अभी संभावना यही बन रही है कि नोटिफिकेशन में और अभी देरी हो सकता है, लेकिन बीपीएससी यहाँ पे बार बार जो कैलेंडर में अपडेट आया है उसको तीस सितंबर भी रखी है। तो आप टारगेट तीस सितंबर को ही करेंगे, क्योंकि हो सकता है कि बीपीएससी तीस सितंबर को एग्ज़ाम ले ले। अगर देखिए डेट यहाँ पे बढ़ता भी है, बाय the way मान लेते हैं कि अगर डेट बढ़ जाता है एग्ज़ाम की डेट, तो ज़्यादा आपको समय नहीं मिलेगा। सितंबर में एग्ज़ाम होना है तो हो सकता है कि आपका अक्टूबर में एग्ज़ाम हो जाए, लेकिन इससे ज़्यादा आपको समय नहीं मिलने वाला है। तो टारगेट आपको तीस सितंबर होना चाहिए। नोटिफिकेशन में देरी हो सकता है, एग्ज़ाम में देरी होगा तो पंद्रह से बीस दिनों के लिए देरी होगा, ज़्यादा देरी नहीं होगा। टारगेट वही होना चाहिए। अब आइए यहाँ पे बात कर लेते हैं कि बीपीएससी अभ्यर्थियों का डेटाबेस तैयार करेगा, ये क्या मामला है। अभी हाल फिलहाल में आपने देखा होगा कि यूपीएससी में कैसे स्कैम हुए थे। एक अभ्यर्थी थी, पूजा करके उनका नाम था, और उन्होंने चूँकि सात परसेंट वो हैंडीकैप्ड हैं, हैंडीकैप्ड का छूट लेने के लिए आपको चालीस परसेंट उसमें डिसेबल्ड होना चाहिए, और उन्होंने गलत तरीके से चालीस परसेंट बनवा करके ट्रेनिंग भी कर लिया, सारा चीज़ हो गया। हालांकि यूपीएससी लगातार बार बार उनका मेडिकल के लिए बुलाती रही और वो नहीं गई, लेकिन अंततः अभी फाइनल उनकी स्कैम पकड़ी गई है। तो यहाँ पे बीपीएससी इसी से सीख लेते हुए अपना भी डेटाबेस तैयार कर रहा है कि जो भी अभ्यर्थी है, हालांकि अगर आप सिक्सटी नाइन्थ में बैठे होंगे तो आपका डेटाबेस ऑलरेडी बीपीएससी ने ले लिया है और उसमें आपका आधार कार्ड, जन्म तिथि, कैटेगरी क्या है। इससे क्या होगा कि आप जब भी फॉर्म भरेंगे तो आपका सारा डेटा शो कर देगा, आप उसमें छेड़छाड़ नहीं कर पाएंगे और उसी के आधार पर केवल रिक्तियों के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो इस कंडीशन में अगर आप सत्रहवीं का पहली बार फॉर्म भर रहे हैं तो आपको सावधानी बरतनी होगी। आप कोशिश करेंगे कि खुद से फॉर्म भरें, क्योंकि साइबर में कई बार क्या होती है कि गलतियाँ जो गलत जानकारी होती है उसको प्रविष्ट कर दी जाती है, तो आप बाद में फिर वहाँ पर सुधार नहीं कर पाएंगे। तो ऐसे में आपको खुद से करना है या अगर साइबर से करवा भी रहे हैं तो एक एक चीज़ों को बारीकी से देखना है कि कोई मिस्टेक ना हो जाए। यहाँ पे देखिए वही चीज़ों को मेंशन किया गया है। बिहार लोक सेवा आयोग का बीपीएससी की परीक्षाओं के लिए पारदर्शी और फुल प्रूफ बनाने के लिए आयोग अभ्यर्थियों का डेटाबेस तैयार करेगा। फर्जीवाड़े को रोकने के लिए बदलाव का खाका भी तैयार है। आगे की परीक्षाओं में आवेदन करने वाले सभी अभ्यर्थियों को इससे गुजरना होगा।
डेटाबेस तैयार करने के दौरान अभ्यर्थियों के साथ माता पिता के नाम, अभ्यर्थी के जन्म तिथि, आधार नंबर और जाति की श्रेणी को भी इसमें रखा जाएगा। एक बार डेटाबेस तैयार हो जाने के बाद जब भी अभ्यर्थी दोबारा किसी परीक्षा के लिए फॉर्म भरेंगे तो उन्हें पहले से इस डेटाबेस को खोलना होगा। डिटेल पंजीकृत होने के बाद एक आईडी उपलब्ध होगी। जब भी अभ्यर्थी आयोग की किसी भी परीक्षा में शामिल होंगे तो पहले इनका डेटाबेस ही खुलेगा। इसके बाद आयोग की ओर से निकाली गई रिक्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। और पूर्व की परीक्षाओं में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों के डेटाबेस पहले से उपलब्ध है, यानी कि जो सिक्सटी नाइन में बैठे हैं उनका पहले से अवेलेबल है। तो ये सारा चीज़ इसमें डे टू डे बदलाव किया जा रहा है बीपीएससी के एग्ज़ाम में। तो फिलहाल का अपडेट ये है कि अभी सौ रिक्ति मिली है, छः प्लस वन डिपार्टमेंट से, लगभग सात डिपार्टमेंट से सौ के आसपास रिक्तियाँ प्राप्त हुई हैं। और ऐसे में अभी नोटीफिकेशन में और देरी होने के चांसेस बन रहे हैं। एग्जाम डेट का टारगेट तीस सितंबर कीजिए, बढ़ेगा तो पंद्रह से बीस दिन बढ़ेगा। कोई क्वेरी है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाए। फिर मिलेंगे नए अपडेट में। धन्यवाद।